हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ कच्चे आलू से बने बहुत ही आसान, चटपटे और मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। इसके लिए आपको पहले से कोई भी तैयारी नहीं करनी। आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर या बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। सिर्फ पाँच मिनट में बनकर ये तैयार हो जाते हैं। चलिए तो फटाफट से इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं। आलूओं को हमने छील कर धुल लिया है और अब इन्हें हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो मीडियम वाले छेदों की तरफ से ही इसे हम ग्रेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आलूओं को पहले से ग्रेट करके मत रखिएगा, क्योंकि ये आलू जो है ना बहुत जल्दी से काले पड़ जाते हैं। तो ये देखिए, इसी तरह से दोनों आलूओं को पहले हम ग्रेट कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, दोनों आलूओं को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। तो एक छोटा प्याज बारीक चॉप करके डाल देते हैं। साथ में एक छोटी गाजर है जिसे हमने ग्रेट कर लिया है, इसको भी डाल देंगे। और एक ही छोटी शिमला मिर्च बारीक चॉप करके डाल देंगे। और अब यहाँ पर हमने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको भी हम ग्रेट करके ही डाल देते हैं। इससे नाश्ते में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये लीजिए, हमने लहसुन को भी इसमें ग्रेट कर दिया है। और यहाँ पर आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी हम ग्रेट करके ही डाल देते हैं। अदरक और लहसुन का पेस्ट इस नाश्ते में नहीं डालिएगा, ग्रेट करके ही डालिएगा। तो ये लीजिए, अदरक को भी हमने ग्रेट करके डाल दिया है। और अब इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च जिन्हें हमने बारीक काट लिया है और नमक डाल देते हैं। तो यहाँ पर आधा चम्मच हमने नमक डाल दिया है। नमक डालने से ना सब्जियाँ पानी छोड़ देंगी। तो नमक को सब्जियों में मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसमें और भी कोई सब्ज़ी डालना चाहें ना तो वो आप इसमें डाल सकते हैं, और जो सब्ज़ी आपको इसमें पसंद ना हो उसे आप स्किप भी कर सकते हैं। तो नमक को सब्जियों में अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच अजवाइन और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तीखा कम खाते हो तो मिर्च कम कर दीजिएगा। आधी चम्मच इसमें हमने काली मिर्च पाउडर डाला है और कलर के लिए चौथाई चम्मच इसमें हमने हल्दी भी डाल दी है। मसालों को भी सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो सभी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और यहाँ पर ये देखिए सब्जियाँ कम हो गई हैं और इन्होंने ये देखिए कितना सारा पानी छोड़ दिया है। तो अब इसी पानी में हम अपना नाश्ता तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम दो चम्मच इसमें बेसन डालेंगे। बेसन से नाश्ते में बढ़िया सी बाइंडिंग आएगी।
और दो ही चम्मच इसमें हम चावल का आटा डालेंगे, इससे नाश्ता हमारा क्रिस्पी बनेगा। और दोनों चीज़ों को अच्छे से सब्जियों में हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर आपको ये ज़्यादा गीला लगे तो आप इसमें एक चम्मच बेसन या चावल डाल सकते हैं, पर हमने यहाँ पर कुछ भी नहीं डाला है और ये हमारे नाश्ते का मिक्स बनकर तैयार हो गया। तो ये ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ज़्यादा पतला है, सारी सब्जियाँ आपस में वाइंड हो रही हैं। तो ये देखिए, उठाकर हम आपको दिखाते हैं। तो ऐसा ही मिक्स हमें अपने नाश्ते के लिए चाहिए। और अब इसमें कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे और धनिया को भी इसमें मिक्स कर देंगे। धनिया हम पहले डालना भूल गए थे, आप सब्जियों के साथ ही धनिया को डाल दीजिएगा। तो इसको भी हमने मिक्स कर लिया है और ये हमारे नाश्ते का मिक्स तैयार हो गया है। तो चलिए अब फटाफट से नाश्ता भी बना लेते हैं। तो नाश्ता आज हम पैन में बना रहे हैं। पैन में एक चम्मच हम तेल डालेंगे और इस तेल को पूरे पैन में अच्छे से हम फैला लेते हैं। और अब नाश्ते का मिक्स लेंगे तो एक बड़ा चम्मच हम मिक्स लेंगे और पैन के बीचों बीच इसे रखेंगे और इसको हल्का सा फैला लेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा इसको हम मोटा ही रखेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो इस नाश्ते को तवे पर भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसे फैला लिया है और अब स्पैचुला से इसके किनारों को हम सही करते हुए गोल कर देंगे। ये देखिए इस तरह से, और ऊपर से भी इसे ना थोड़ा सा हम चिकना कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब गैस की फ्लेम मीडियम करके इसे दो मिनट के लिए एक साइड से हम सिकने देंगे। तो तकरीबन दो मिनट हो गए हैं और ये देखिए साइड से ये ड्राई होने लगा है और हल्का सा इस पर गोल्डन कलर आ गया है। तो बस ऊपर से थोड़ा सा इस पर हम तेल डाल देते हैं और ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं बिल्कुल भी ये पैन में चिपका नहीं है। और अब धीरे से इसे हम पलट देंगे। पर फ्रेंड्स, जब एक साइड से अच्छे से सिक जाए ना तभी आप इसे पलटिएगा। और ये देखिए कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है। अब दूसरी साइड से भी इसे ढक कर हम दो मिनट के लिए सेंक लेंगे। तो दो मिनट हो गए हैं और ये देखिए बिल्कुल इसने पैन को छोड़ दिया है और अब धीरे से इसे पलट लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आया है। तो ये नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं और सारा नाश्ता बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इतने मिक्स में हमारे चार नाश्ता बनकर तैयार हो गए हैं और आज इसे हमने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर या बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं।
अगर आप भी समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी खाने के शौकीन हो ना तो एक बार इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। आपके घर में ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.